जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल पे। और दोस्तों एक बार फिर मैं आपके लिए नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं और ये आने वाला साल आपके जीवन में ढेरों खुशियां और अपार सफलताएं लेकर आए। ठीक है दोस्तों, तो आज की वीडियो जो है वो होने वाली है, मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट बताने वाला हूं जिस पर गवर्नमेंट फार्मासिस्ट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन और कुछ वैकेंसीज़ जो हैं वो आती रहती हैं। ठीक है, तो वीडियो को करते हैं स्टार्ट। हाँ तो दोस्तों, हमको क्या करना है, हमको सबसे पहले क्रोम खोलना है और क्रोम में हमें सर्च बार में टाइप करना है फार्मा ट्विटर। देखिए फार्मा ट्विटर टाइप करते हैं एंड then इसको सर्च में, सर्च मोड में डाल के देन उसके बाद जैसे ही ओपन होगा देन पहली जो यहाँ पर आपको साइट खुलती हुई यहाँ पर पहला दिख जाएगा, यहाँ पर लिखा हुआ है W W W dot pharma Twitter dot O R G. ठीक है, हमको इस पर ही क्लिक करना है, हम इस पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपके सामने खुल जाएगा एंड देन हमको बाद में क्या करना है, इसको पूरी साइट को ओपन होने देना है। तो हाँ दोस्तों, कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल जाएगा। आप अपने जो क्रोम को है वो डेस्कटॉप मोड में कर लीजिएगा और उसके बाद नीचे नीचे स्क्रॉल करते रहेंगे तो आपको ऊपर अगर कुछ पढ़ने चाहते हैं तो आप पढ़ लीजिएगा, वैसे कुछ पढ़ने लायक है नहीं ऊपर। और नीचे आपको जो काम की चीज़ है वो मैं आपको दिखाता हूँ, आपको यहाँ पर दिख जाएगा। देखिए थोड़ा सा स्क्रॉल करते रहेंगे, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है जॉब्स बाय क्वालिफिकेशन और इधर लिखा है B pharm, M pharm, P H D and D pharm. यानी कि इधर से आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि आप किस कोर्स में हैं, आपको किस कोर्स की वैकेंसी यहाँ पर देखनी है। तो सपोज़ मेरे को डी फॉर्म से रिलेटेड वैकेंसी देखनी है तो मैं डी फॉर्म पर क्लिक कर देता हूँ। ठीक है, मेरे को डी फॉर्म पर मैंने क्लिक करा एंड देन आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर इस टाइम जो वैकेंसी की रिक्रूटमेंट है वहाँ पर आपके सामने यहाँ पर दिख जाएंगी। देखिए जैसे कि फार्मासिस्ट की सात पोस्टें हैं। ठीक है, आप इस पर क्लिक करेंगे देन आप पूरी डिटेल्स अंदर इसके बारे में पढ़ पाएंगे। एंड देन उसके बाद आपका नीचे एक और है मेडिकल सेल्स रिप्रेजेंटेटिव के लिए है और फिर नीचे है रिक्रूटमेंट फॉर फार्मासिस्ट 48 पोस्ट हैं under department of health and family welfare के। एंड देन नीचे और स्क्रॉल कर लेता हूं तो देखिए यहाँ पर भी फार्मासिस्ट की आठ पोस्टें हैं। यानी कि अगर मैं आपको यहाँ पर एक कोई पोस्ट आपको खोल के दिखाता हूँ अंदर क्या इन्फॉर्मेशन होगी तो वो देखिए क्या हो सकती है। तो मैं ये वाली ओपन करता हूँ, रिक्रूटमेंट फॉर फार्मासिस्ट 48 पोस्ट वाली। ठीक है, मैंने इस पर क्लिक करा, लोडिंग हो रही है। लोडिंग होने के बाद एक कुछ इंटरफेस आपको देखो उससे रिलेटेड खुल के आएगा यहाँ सामने। तो देखिए ये हमारे सामने एक इंटरफेस खुल के आया है जिसमें लिखा हुआ है कि recruitment for pharmacist 48 post under department of health and family welfare. Okay, तो दोस्तों हम इसको स्क्रॉल करेंगे और नीचे आपको दिख जाएगा, ये देखिए नीचे आपको यहाँ पर पढ़ सकते हैं कि ये जो है national health mission Himachal Pradesh की ओर से ये वैकेंसी निकली है, तो उसी के बारे में ये सारी डिटेल्स नीचे दी गई है। तो और देखिए यहाँ पर नंबर ऑफ़ वैकेंसीज आप देख सकते हैं। क्वालिफिकेशन जो है वो देखिए मांगी गई है, bachelor degree, diploma in pharmacy और बाकी ये आपके जो भी है स्टेट pharmacy काउंसिल, आप वहाँ से रजिस्टर्ड होने चाहिए। एज लिमिट आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं और लास्ट में आप यहाँ पर कुछ गाइडलाइन पढ़ सकते हैं एप्लीकेशन सबमिशन से रिलेटेड। ये देखिए, आप चाहें तो आप इसको पढ़ सकते हैं। देन उसके बाद मैं स्क्रॉल कर देता हूँ क्योंकि मेरे को नहीं पढ़ना है ये। और बाद में क्या है, कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन ऑफ फॉर एप्लीकेंट, मतलब जो अप्लाई करेगा उसके लिए कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन है। ये देखिए, आप चाहें तो यहाँ भी पढ़ सकते हैं, वरना अदरवाइज़ कोई इशू नहीं है, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। मैं आपको बस एक जस्ट एक दिखा दिखा रहा हूँ नॉर्मली। हाँ तो दोस्तों, जैसे कि यहाँ पर अगर आपको वैकेंसी से लेकर कोई भी अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए है तो यहाँ पर इन्होंने अपनी ईमेल आईडी दी है कि ये देखिए, ये यहाँ पर लिखी हुई है पूरा, ये मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। यहाँ पर लिखा है कि for an any technical issue query related to application, अगर एप्लीकेशन से रिलेटेड कोई क्वेरी है तो आपको क्या करना है, आप इस इन, इन लोगों को ईमेल कर सकते हैं। N H M H P at the rate S P C dot C O dot in पर आप इनको ईमेल कर सकते हैं और बाद में आपको रिप्लाई मिल जाएगा कि आप आपकी जो भी क्वेरी होगी आपको उसका समाधान कर दिया जाएगा। ठीक है, और देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो लास्ट डेट है, देखिए लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन जो है वो है जनवरी सोलह दो हज़ार बाईस। ओके, तो दोस्तों बात यह है कि इस साइट का ये फ़ायदा है कि यहाँ पर ऑल ओवर इंडिया में जितनी भी गवर्नमेंट फार्मासिस्ट की वैकेंसीज आती हैं वो सारी आपको यहाँ पर दिख जाएंगी। और उसके बाद आप अच्छे से पढ़िए और थोड़ा रिसर्च करिए। देन उसके बाद अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो बिल्कुल आप ट्राई कीजिए, कोई इशू नहीं है। और दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको मेरा एफर्ट अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।